आज अब निव टॉपिक लेकर आएं आप लोगों के लिए क्योंकि एक्जाम समारे आने ही वाले है तो प्लीज लाइक करें शेयर करें पसंद आए तो बहुत सारा शेयर करें जिससे आपके क्लासमेर्स भी देख सकें ओके और मिलते हैं अलग-अलग वीडियो के टॉपिक्स पे चैप्टर्स पे अलग-अलग बुक्स के सब्जेक्ट्स पे अभी फिलाग पढ़ते हैं स्टैक ओगनाइजेशन जो की हमारा बुक है कंप्यूटर आर्टिटेक्चर एंड हार्डवेर मेंटिनेंस C.A.H.M. the 5th semester of political computer science so we are starting our new topic stack organization storage device for storage information in manner guys इसका जो first part है जो के एकदम पत्चो जैसी language में हमें आपको बता है जिससे आप लोग इसका जो base है आप किसी भी चीज का अच्छे समझने के लिए उसका base पर जा सकते हैं base पर जाएगे वीडियो नहीं मिले गूगल पर जाएगे कहीं नहीं आपको मिलेगा जैसे ही मैंने इसका base आपके इसके फॉस्ट पार्ट में डाला है इसलिए आप थोड़ा आपको high language मिलेगी जो की हमारे exam nurse को बहुत ही ज़्यादा प्रवाफित करती है अच्छा result लेने के लिए हम में जो हमारी language हमारे engineering diploma में सखाए जाती है वो जरूरी है जो हम अपने exam में लिखना चाहिए लिपो लास्ट इन फास्ट आउट यह भी आपको पता होगा जो मेरे channels देख रहे हैं जो मेरे video देख रहे हैं तो उनको पता ही होगा okay stack is a memory unit with an address register called stack pointer this is called as a shop formula SP okay so this is you know stack but the object in the stack is called as stack pointer okay but stack can't lie ABC जो इसके object डाल दिये जाते हैं जिससे deletion और insertion होता है वो stack pointer कहलाते हैं stack point always point at the top element in the stack जो टॉप में होता है ठीक है आपका point वो stack के element में के लाता है आपको इसको इसमें मोरी है इसमें इतने सारे हैं इतने सारे हैं इतने सारे हैं कोई चीज़ अब डिलीट करोगा जैसे आप मैंने यह डिलीट कर दी तो कितने बचेंगा 1 2 3 4 5 6 7 इतने हैंगे तो इसमें क्या हुआ है तो इसमें क्या हुआ है तो इसमें क्या हुआ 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 छो, चेकाऊट करते हैं थोड़ डेफिनियशन पर लर्च फेज दो प्रवेल शर्वेलि स्माल द्वाहर होार दीज्द nuo reassna studies प्र्वाइ द्वाइसर यह अब दॉर ससससर। में प्रवेलियन द्टोत प्रवेलियन then second way is memory stack stack type is flexible means कैसे भी हो सकती है यह है unlimited हो सकती है कम जादा हो सकती है a portion a large memory जो memory stack है having large memory quantity okay the resistor stack has not large memory two storage two storage storage different types of stack first is register organization okay small temporary memory device which hold the data which is connected to the city so this is about the upper photos are temporary memory temporary memory you have got a drop trying get up the gray अगर जादा हो जाएगा तो तो क्या कोदा आप उसको अलग कर दोगे वह चीज़ आपको मिलेगी नहीं वह temporary memory आईगी आपकी जो जो होल्ड करती डाटा connected CPU से होती है small temporary memory which device which hold the data which is connected to the CPU सुपाइस हमारे इसमें रेस्ट और इसमें में थोड़े से चोटे से दोठो ऑगनाइजेशन ऑप्रेशन दी गए जो कि check pointer check pointer increment SP समझ गया होंगे मैंने आपको अभी next page जो मैंने टर्न के आउसमें आपको दिया गया है यह बस थोड़ा शॉट में दिया गया है आपके लिए गाई यह हमारे चोटो से एक्जाम्पल है सरे एक्जाम्पल नहीं थोड़ा सा ब्लॉग डाइग्राम है जो कि हमारे रेस्ट और अगनाइजेशन को रिप्रेजेंट करता है तो स्टैकर अगनाइजेशन और 64 वर्ड्स हैविं आपको बनाना जरूरी है इसमें 63 एड्रेस वी और जिरो टु फोर शोगें यह आपको स्टैक पॉन्टर इस जिडि़ो टु फॉर एडिंग फुष ए दीयंग सी स्टैक पॉइंटो सी तक हैस्में अपका मैं आपको बताया है जो स्टैक बेस्टैक है स्टैक है स्टैक पोईंटर के अंदर जो आप ऑप्जेक्ट दी वह आपके SP कहलाएंगे जो कि स्टॉक पॉइंटर को नाम करेंगे यह आपका डेटा रेज्टर आपका डेटा अपने अंदर सम्हाल के रखता है यह हमारा memory organization है तो यहां पर push operation में थोड़ा जाते हैं इसमें SP stack pointer equal to sorry आपको एदर पर साइन है SP minus 1 memory SP DR data register okay सेम आपका ऐसे pop rest operation में है DR data register memory stack pointer stack pointer check pointer plus 1 आपको यह फिरक्स में बोलता है ना derivation type derivation चोट चूट चूट लाइन्स का यह आप अपको एक्जाम में लेक्स आपको झाल आपको झाल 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 झाल